था तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहे ब्रैडल महंदी के बोर्ड़र्स दो परकार के होते हैं एक तो simple border और एक heavy borders तो मैं आपको इस वीडियो में simple borders create करना सिखाऊंगी तो चलो वीडियो को इस टार्ट करते हैं simple border बनाने के लिए हमें एक cd line draw कर लेनी है फिर इसके बाद हमें छोटे छोटे हम्स की एक layer create करनी है हम्स की layer को हमें ज्यादा मोटा create नहीं करना है फिर इसमें हमें lotus flower की design को aid करना है जैसा की मैं वीडियो में कर रही हूँ lotus flower बनाने के बाद हमें इसमें छोटी leaf की designs को create करना है हुआ है इसके बाद हम लोटस फ्लावर में हलकी सी शेडिंग का लुक देंगे शेडिंग करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि हमें लोटस फ्लावर को पूरा नहीं भड़ना है शेडिंग करता है फिर इसके बाद जो खाली भाग बचा हुआ है उसे मेहंदी से फिल कर देंगे इस परकार से हमें लोटस फ्लावर्स की बोर्डर तयार करनी है इसके बाद हम दूसरी बोर्डर की डिजाइन को क्रियेट करेंगे जिसमें हम बेबी एलिफेंट का यूज करेंगे तो हमें इसके लिए दो सीधी लाइने सेम डाइरेक्शन में क्रियेट करनी है फिर इसके बाद इसमें छोटे हम्स की लेयर क्रियेट करनी है हम्प्स की लेयर के उपपर हम सेम डाइरेक्शन में बेबी एलिफेंट बना लेंगे फिर इनके बीच की खाली जगे को फिल कर देंगे और इन्हें थोड़ा सा डार्क बना देंगे इसके बाद दोनों बेबी एलिफेंट के बीच तीन छोटी लीफ की डिजाइन्स को क्रियेट करेंगे और इन्हें डार्क कर देंगे इस परकार हमारी दूसरी बोडर की डिजाइन भी बन कर तयार हो गई है अब हम तीसरी बोडर की डिजाइन को क्रियेट करेंगे इसके लिए हम दो सीधी लाइने बना कर इनके उपर सेम डाइरेक्शन में तीन-तीन सीधी लाइने बना लेंगे इनके उपर की लाइनों को थोड़ा कर्व का शेप देकर मिला देंगे जिसे की एक डिजाइन बनकर तयार हो जाएगी फिर हम इन पर एक छोटे हम्स की लेयर क्रियेट करेंगे इसके बाद इस डिजाइन के बीच के खाली भाग में तीन तीन छोटे लीव की डिजाइन बना देंगे और बचे हुए भाग को फिल कर देंगे कर देंगे कर दो कर दो कर दो फिर इन दोनों डिजाइन्स के बीच में छोटी छोटी वाइन्स की डिजाइन्स को एड करेंगे और उपर के भाग पर हम एक एक डोट बना देंगे इस परकार हमारी तीसरी बोडर की डिजाइन भी बन कर तयार हो गई है हम चोते बोडर की डीजाइन को क्रियेट करेंगे इसके लिए भी हमें एक सीधी लाइन ड्रो कर लेनी है और उस पर छोटी हम्स की लेयर क्रियेट करनी है इसके बाद एक स्पिरिल बनाकर उस पर छोटे हम्स की लेयर बनाकर उसी परकार एक बड़े हम्स की लेयर बनानी है फिर हमें इसके साइड वाले भाग में एक बड़ा और आदा स्पिरिल बनाकर उस पर दो छोटी लीफ की डीजाइन बनानी है इसी परकार से हमें इस डीजा को रिपीट करना है डिजाइन कंपलीट होने के बाद इसे थोड़ा अच्छा सा लुक देने के लिए इस डिजाइन पर हम छोटी छोटी वाइन्स की डिजाइन्स को क्रियेट करेंगे तो हमारी चारो गोडर्स की डिजाइन बन कर तयार हो गई है फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए धन्यवाद